Hello ji, Radhe Radhe. Mr and Mrs Gupta Gangtok में आप लोग सभी का स्वागत है। तो अब मैं डेली अपना डेली रूटीन जो मेरा मतलब डे है उसका ब्लॉग शेयर करूँगी अपने यूट्यूब चैनल पे। तो आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा देखिएगा, शेयर करिएगा, लाइक कमेंट्स बताइएगा कि कैसी मेरी रूटीन है, क्या है। बहुत हेक्टिक डे होता है, हम तीन ही जन है, बहुत हेक्टिक डे है हम लोगों का। मैं क्या बताऊँ, मुझे टाइम नहीं मिलता है वीडियो बनाना, कुकिंग का वीडियो, फिर अपना इंस्टाग्राम का रील्स का वीडियो वगैरह वगैरह। ये दोनों जनी अभी सो रहे थे, सुबह का टाइम था और संडे का दिन था, तो इसलिए मैंने सोचा क्यों ना बच्चे को आराम करने देते हैं। फिर मैं चली आई किचन में। किचन में मैंने डोसा बनाया था एक रात पहले, तो फिर उसका सारा सामान बचा था तो मैंने फ्रिज में डाल दिया। उसके बाद ये मैंने दाल भिगोया था चटनी बनाने के लिए, चटनी अच्छा लगता है। फिर मैंने अपने हेयर में ऑयलिंग किया थोड़ा, क्योंकि बाल आप देख सकते हैं बहुत छोटा छोटा हो गया मेरा, तो थोड़ा ऑयलिंग करने से बाल अच्छे हो जाते हैं, बड़े होंगे। और मुझे छोटे हेयर बिल्कुल पसंद नहीं है, इसलिए मैंने बहुत ट्रिक लगा कर टिप्स लगा के इतने छोटे बाल को ना बहुत ही अच्छा सा बना के रखती हूँ मैं। आप मेरे रील्स पे जाके देखिएगा, Shipra underscore Gupta underscore ninety seven पे मैं उस पर कैसे अपने बाल को बन बना के इसको करती हूँ। फिर मैंने एक्सरसाइज करना था मुझे, फिर मैं जंपिंग करती हूँ एक्सरसाइज, फिर मतलब रस्सी कूदती हूँ। उसके बाद मेरा कपाल भाती मैं करती हूँ, क्योंकि थोड़ा वेट गेन हो गया था तो इस वजह से मतलब मेंटेन रहे तो ज़्यादा ही अच्छा है। फिर मैंने चटनी बना लिया अपना, जो चने दाल और मूंगफली का कोकोनट का बनाया था मैंने चटनी, और बहुत टेस्टी चटनी था सच में। इसकी वीडियो मैंने अपने यूट्यूब चैनल पे अपलोड किया है, Divya's kitchen Gangtok पे, आप वहाँ जाके visit कर सकते हैं, देख सकते हैं। अगर आप नहीं होगा तो मैं डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक भी शेयर कर दूँगी, आप वहाँ से भी जाके टैप करके टच करके लिंक को और आप देख सकते हैं वीडियोज़ को। तो उसके बाद मैंने ना फिर बनाया, फिर चटनी बन गया, फिर उसका तड़का तैयार किया। और तड़के में मैंने ना चना दाल लिया था, उड़द दाल लिया था, लाल मिर्च लिया, करी लिप्स लिया और राई लिया था और बस तेल लिया मस्टर्ड का, उसमें तड़का लगाया, चटनी में मिला दिया। आप देख सकते हैं बहुत यमी और टेस्टी दिख रहा है चटनी, और टेस्टी बना भी था सच में, लाजवाब, मैं झूठ नहीं बोल रही हूँ। मेरे हस्बैंड अभी लास्ट में पूरी वीडियो देखिएगा तो आपको दिखेगा मेरे हस्बैंड खा रहे हैं तो पता चल जाएगा कि उनको कैसा लगा। वो तो चटनी, इनको ये चटनी बहुत पसंद है तो मैं हमेशा बनाती हूँ। फिर जब डोसा बनाना था तो मैंने बैटर गाढ़ा गाढ़ा था तो गाढ़े बैटर में तो बनेगा नहीं डोसा, तो मैंने क्या किया ना, थोड़ा बैटर निकाला एंड उसमें पानी मिलाया। फिर कंसिस्टेंसी जो होता है बैटर डोसे का, उस उतना मतलब लिक्विड ही करना था मुझे। फिर मैंने कुछ वेजिटेबल्स भी कट किए थे, टमाटर, प्याज और शिमला मिर्च, उसका उत्पम बनाने के लिए। मेरे हस्बैंड को ज़्यादा डोसे से ज़्यादा उत्पम पसंद है और मुझे डोसा, मेरी बेटी को भी डोसा पसंद है। तो मैंने थोड़ा बैटर निकाल लिया, फिर इसमें थोड़ा पानी मिला दूँगी, अभी पतला कर दूँगी। एंड हाँ, मेरी अगर आपको मेरी लाइफ से और भी कुछ जानकारी चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट कर सकते हैं। मैं सारे कमेंट्स देखती हूँ और पढ़ती हूँ, लोगों का रिप्लाई भी करती हूँ जितना हो पाता है मुझसे, क्योंकि बहुत हेक्टिक डे है और इसलिए जो भी आप लोग को मेरी लाइफ से जानना हो ना तो आप मुझसे पूछ सकते हैं गैंगटोक के बारे में गैंगटोक में कैसा दिन बीत रहा है, कैसा लगता है, डेली रह सकता है इंसान की नहीं रह सकता, यही सब। फिर आप देखिए मैंने इसमें डोसे का बैटर में पानी मिला दिया। अब इसे कंसिस्टेंसी इसका जो है उसको आप अपने अकॉर्डिंग कर लीजिए जितना मतलब डोसे का बैटर होता है। तो मेरा हो गया जो भी मतलब ये करना था, उसका थोड़ा सा और पानी मिला, मुझे थोड़ा गाढ़ा ही लग रहा था क्योंकि थोड़ा पतला रहेगा ना तो वो आप उसको स्मूथली उसको गोल गोल घुमा के बना सकते हैं, ऐसे नहीं घूमेगा, वो गाढ़ा होगा तो वो फट जाएगा तवे पर डालेंगे तो। तो फिर मैंने दूर रख दिया उसको डिब्बे को, क्योंकि डिब्बे उसमें जो था ना बैटर <laughs> उस उससे मैं उत्पम बनाती हूँ। इसको देखो यहाँ बदमाशी कर रही है बोर्ड के पास, बहुत बदमाश लड़की है बहुत। और ये यहाँ भाई साहब फ़ोन पे, ऑल टाइम फ़ोन पे, भगवान क्या होगा मुझे नहीं पता, कितना ज़्यादा फ़ोन, इतना ज़्यादा फ़ोन। फिर मैं आ गई अपनी रूटीन, डेली रूटीन, खाना बनाना ये वो वगैरह वगैरह। तो बस मैं आई, तवा रखी और तवा पे थोड़ा मैंने ऑयल ग्रीस किया। उसके बाद ये आ गई मेरे से बात कर रही थी कुछ कुछ। देखिए देखिए ये कितनी बदमाश है ना सच में, मैं क्या बताऊँ। तो अगर आप कहेंगे ना तो मैं अपनी बेटी की भी वीडियो अपलोड करूँगी, वो बहुत अच्छे से बोलती है, बहुत अच्छा लगता है बोलती है तो। फिर मैंने ना तवा रखा, फिर ऑयल से थोड़ा ग्रीस कर दूँगी इसको और फिर उसके बाद इसको हाई फ्लेम ही रहेगा ग्रीस करना जब ऑयल से। उसके बाद आप क्या करिएगा ना, आ, पानी का छींटा दीजिएगा इस पर, या फिर कपड़ा भिगा लीजिएगा। सबसे आसान टिप्स टिप्स बता रही हूँ, कपड़ा भिगा लीजिएगा पानी से और उससे अच्छे से पोंछ दीजिएगा, उससे आपका गैस गंदा भी नहीं होगा और काम भी हो जाएगा। और फिर फ्लेम को लो करिएगा, उसके बाद आप डोसे का बैटर डालिएगा उस पर तवे पे, तो ज़्यादा अच्छे से बनेगा। अगर हीट तवा रहेगा ना, हॉट रहेगा तो फिर नहीं बनेगा डोसा। ये मेरी खुद की एक्सपीरियंस है, इसलिए मैं आपसे शेयर कर रही हूँ, क्योंकि फट जाता है जब ज़्यादा गर्म रहता है, इसलिए पानी डाल के इसको ठंडा किया जाता है और ठंडा करने के बाद फिर बैटर इस पर डाला जाता है। फिर ये आ गया मेरा बैटर। अब इसको बैटर पे, तवे पे बैटर डालिए एंड then इसको गोल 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 घुमा के डोसे का शेप दीजिए। तो आप देख सकते हैं कितना स्मूथली ये घूम जा रहा है, ठीक है। तो देखिए काफ़ी अच्छे से घूम रहा था, काफ़ी अच्छा बना भी था। तो बस, और फिर अभी डोसा बन जाएगा, फिर हम लोग खाएंगे। वैसे संडे था तो वैसे हम लोग कहीं गए तो नहीं थे संडे के दिन, क्योंकि ऐसा ऐसा कुछ मन नहीं था कहीं जाने का, क्योंकि हाँ डेली ना मुझे जाना ही पड़ता है स्कूल अपनी बेटी को लिवाने। मैं आपको दिखाऊंगी हम लोग कितना हेक्टिक मतलब वॉक करके जाते हैं, बहुत लंबा मतलब बहुत दूर ही है स्कूल मेरे बच्चे का, लेकिन फिर भी जाना पड़ेगा ना, बच्ची है उसको ऐसे छोड़ तो नहीं देंगे, तो इसलिए जाते हैं हम जितना हो पाता है मेरे से। और मॉर्निंग में कभी-कभी हस्बैंड भी जाते हैं, कभी-कभी मैं जाती हूँ, जब उनकी मॉर्निंग ड्यूटी नहीं होती है तो वही जाते हैं, और होती है तो फिर मैं जाती हूँ। और नहीं तो एक भैया हमारे कॉलोनी में उनकी फोर व्हीलर है, तो वो अगर अपनी फोर व्हीलर से जाते हैं तो उसमें बच्चे चले जाते हैं, वो स्कूल जाकर ड्रॉप कर देते हैं एंड then उसके बाद वो खुद ऑफिस भी चले जाते हैं।
ये रहा मेरा मसाला, डोसा का मसाला। तो मसाले की रेसिपी भी मैं यूट्यूब चैनल पे अपलोड करूँगी अपने Divya's kitchen Gangtok में, जो मेरे किचन वाली ब्लॉग आईडी है, वहाँ आप जाके देख लीजिएगा। एंड हाँ इस मेरी इंस्टाग्राम पे भी एक आईडी है, वो उस आईडी का नाम है mania underscore of underscore food underscore eighteen. आप उसको भी फॉलो कर लीजिएगा, वहाँ पे भी मैं रेसिपीज़ अपलोड करती हूँ, तो आप वहाँ से भी देख सकते हैं। अब मैं दूसरा पैन रखी और उसमें मैंने बनाया उत्पम। हस्बैंड बोले कि मुझे ज़्यादा डोसा नहीं खाना, मेरे लिए उत्पम बना दो, ये ग्रीन ग्रीन सब्जी देख के मुझे लालच आ रहा है। तो मैंने कहा ओके भाई, जो आपको पसंद हो वही बना देती हूँ, खा लीजिए, जैसे भी खाइए खाइए, क्योंकि वो ना उनको ज़्यादा कुछ पसंद नहीं आता नॉनवेज के अलावा, उनको नॉनवेज बहुत पसंद है खाना, लेकिन मैं चाहती हूँ कि हर चीज़ खाएँ, क्योंकि मुझे आता है बनाना और मैं बनाना जानती हूँ यार, तो किसको खिलाऊंगी। तो ये रहा उत्पम, डोसा खा रहे हैं, चटनी खा रहे हैं। Then ये डोसा बन गया हमारा, रेडी हो गया और आप देख सकते हैं बहुत क्रिस्पी क्रिस्पी था, अच्छा था। और पता है मुझे ना डोसा देख के कंट्रोल नहीं होता, मुझे कितना भी भूख मतलब पेट भरा रहे ना तो भी मैं खा लूँगी अगर मुझे डोसा मिल जाए तो। तो आपने देखा मैं <laughs> तोड़ के थोड़ा सा खा लिया, क्योंकि मुझे कंट्रोल नहीं होता डोसा देख के, उत्पम देख के, इडली देख के, वड़ा देख के। फिर मैं एक और इनके लिए लेके आई, then फिर पुट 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 फिर अपने किचन में गई। एंड हाँ, अब मेरी बेटी खा रही थी आइसक्रीम, जो कि ये नहा के आई, उसका मैंने इन्हें रेडी किया। तो फिर ये बोल रही है मम्मा मुझे आइसक्रीम खाना है, प्लीज़ खिला दो ना मुझे आइसक्रीम। और ये बाहर बहुत अच्छा धूप निकला था। फिर ये मेरा बाथरूम, मेरे सारे बर्तन, मुझे नहाना था, मुझे बहुत सारा काम रहता है सच में, क्या बताऊँ मैं, पूरा दिन बीत जाता है, ख़त्म हो जाता है। फिर मैं आ गई लंच के टाइम। लंच में भी मैंने वही रिपीट किया, क्योंकि वही पेन था, पैन में ऐसे ही मतलब डाल दिया ऑयल ग्रीस करके, फिर उत्पम दो बनाया और then दो डोसा या एक डोसा जैसा कुछ बनाया। उसके बाद हम दोनों खाए मिलके, माँ बेटी। एंड हस्बैंड मेरे ऑफिस चले गए थे अपना झोला वाला लेके सारा, मतलब अपना जो टिफ़िन का बैग है ना उनका, वो लेके चले गए थे। और हाँ, मैंने ना उत्पम बिल्कुल नए तरीके का बनाया लंच के टाइम में, एकदम दो ट्विस्ट के साथ, डबल ट्विस्ट के साथ। तो आप देख सकते हैं, पहले उत्पम का बैटर डाला, फिर मैंने आलू का चोखा जो डोसे में था, और उसके बाद मैंने ना ये सब्जियां जो था ना वो सारी सब्जियां डाल दी। माँ कसम सच में बता रही हूँ, इतनी टेस्टी लग रही थी ना, आप ज़रूर बना के ट्राई करिएगा। मैं ना इसकी वीडियो भी अपलोड कर दूँगी अपने चैनल पे, आप वहाँ से जाके देख लीजिएगा। यमी लगता है, बहुत टेस्टी लगता है सच में खाने में, तो ज़रूर खाइएगा, बनाइएगा और कमेंट में मुझे बताइएगा कि कैसा लगा मेरा डबल ट्विस्ट वाला उत्पम। सच में मुझे तो बहुत पसंद आया पर्सनली, अब आपको कैसा लगेगा I don't know. सो मेरा उत्पम भी रेडी हो गया। फ्लेम उत्पम बनाने के लिए ना फ्लेम, फ्लेम इसका लो ही रखिएगा तो ज़्यादा अच्छा बनेगा, या मीडियम करिएगा तो धीरे धीरे ये अंदर तक पकेगा, क्योंकि मोटा होता है ना इसका वो।
जो बैटर डालते हैं उसको मोटे में ही डालना पड़ता है ना, इसलिए ये थोड़ा जल्दी नहीं पकता है। सो, हमारी थाली रेडी हो गई। अभी एक उत्पम बना था तो मैंने उत्पम डो चटनी और क्या कहते हैं फिर ये आ गई बदमाशी करने और चटनी चाट रही थी। क्या बताऊँ मैं इस लड़की को देन ये मेरे पूरा थाली तैयार हो गया। अब हम लोग खाएँगे और खाने के बाद उसके बाद हम लोग ना मेरी बेटी को मैंने सुला दिया मार पीट के। फिर आ गए हस्बैंड ऑफ़िस से कुछ पिलाओ ठंडा ठंडा सा फिर मैंने बनाया टैंग। उसके बाद ये चले गए बच्ची को प्यार करने कि इसको प्यार कर लूँ वो सो रही है। तो ये देखिए। आज का हमारा ना डिनर में है चिकन बिरयानी तो मैं चिकन को मैरिनेट करके रखने जा रही हूँ आप देख सकते हैं ये सारे चिकन के पीसेस। मुझे एक्चुअली खासकर बहुत बिरयानी बहुत पसंद है तो इसलिए मैं काफ़ी टाइम बाद आज बनाने जा रही हूँ। हो गई हमारी बिरयानी बन चुकी है तो चलिए कवर आ, मतलब इसका जो ढक्कन है उसको हटाते हैं और देखते हैं कैसा बना इसका सब बना इसका टेक्सचर। तो और इनको देखिए ये ओनियन ये लेमन चाट रही हैं। क्या बेटा? लेमन। लेमन यस ये लेमन कहती हैं लेमन को। तो फ़िलहाल हमारा बिरयानी देखिए आप यमी यमी सा। इसका ना लिंक मैंने मेरे यूट्यूब चैनल पे है आप वहाँ से देख के बना सकते हैं। ये देखिए काफ़ी यमी यमी सा दिख रहा है बिरयानी। और ये चटनी की भी चटनी की भी रेसिपी मैंने अपलोड कर रखी है आप वहाँ से देख सकते हैं मेरे चैनल से। तो नहीं होगा ना तो मैं फिर से नहीं होगा तो अपलोड कर दूँगी इसका वीडियो ठीक है। देख सकते हैं काफ़ी फरफरा सा हुआ है राइस काफ़ी अच्छा लग रहा है बिरयानी। ये देखिए आप इधर दिखाती हूँ थोड़ा सा ये देखिए बहुत अच्छा टेक्सचर है बहुत अच्छा बना सच में। खा के बताएँगे मेरे हस्बैंड की कैसा बना है। मैं शूट करने की कोशिश करूँगी ठीक है। चलिए दोनों जने खा के बताइए कैसा लग रहा है।
टेस्ट करिए बेटा तो। टेस्ट करिए तो जल्दी से।
देखिए ये भी खा रही हैं और ये भी खा रहे हैं। पता नहीं कैसा बना होगा।
हम्म यमी है ना? टेस्टी यस हम्म।
<laughs>
तो कबाब में हड्डी बना के बैठा हो।